गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज वापस से आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही खूबसूरत सा पोएम है जिसको हम कहते हैं नीति के दोहे। दोहे जो दो लाइन में यानी कि दो पंक्ति में लिखे जाते हैं। एंड बहुत सारे दोहे आपने पढ़े होंगे, कबीर जी के दोहे, रहीम जी के दोहे, और आज स्टैंडर्ड नाइन्थ हिंदी के अंदर ऐसे ही दोहे हैं जिसके अंदर हमारे जीवन के कुछ ऐसे विचार रखे गए हैं जो हम अपने जीवन में उतारने से हमारा जीवन तो अच्छा हो जाएगा, पर हमारा जीवन से दूसरे दो लोग भी कुछ नया सीख सकते हैं। तो देखते हैं नीति के दोहे हमारी इस पोएम में क्या कहना चाहते हैं। शुरुआत करते हैं, पर सबसे पहले हमें इसके लिखने वाले जो कवि है उसके बारे में जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। भारत के अंदर बहुत सारे मुगल सल्तनत के राजा हुए, पर ये जो मुगल सल्तनत के राजा है उसके अंदर सबसे अगर बेहतरीन कोई राजा या बादशाह कहा गया तो उसका नाम था अकबर राजा। अकबर राजा के पिताजी जिसका नाम था हुमायूं। बाल्यावस्था में जब अकबर थे उस वक्त हुमायूं का देहांत हो गया। अब अकबर राजा जो थे यानी कि बादशाह जो थे वो बहुत ही छोटी उम्र में थे, तो उस समय एक बैरम खा करके उसका सेनापति या मंत्री कहो, उसने अकबर को पाला पोसा और बहुत ही अच्छा मार्गदर्शन दिया। आप उसको मार्गदर्शक कह सकते हो, गुरु कह सकते हो, या एज अ पिता उसने अच्छा सा काम किया। अब जो ये बैरम खां थे उसका एक पुत्र था, उसका नाम था अब्दुल रहीम खान खाना, यानी जिसको हम रहीम जी के नाम से जानते हैं। तो ये जो रहीम जी है वो बैरम खां के पुत्र थे, यानी समझ सकते हैं कि अकबर एंड रहीम जी दोनों हम उम्र के थे, है ना, और इसलिए बचपन के अकबर और रहीम जी बचपन के मित्र थे। तो रहीम जी के ये दोहे हैं, और रहीम जी के दोहे बहुत सारे लोग अच्छी तरह से जानते भी है और आपने सुने भी होंगे। इस तरह से अकबर के अभिभावक जिसको हम पेरेंट्स या वाली कहते हैं, इस तरह से बैरम खान ने काम किया। और बचपन के मित्र रहीम जी जो है उसका कार्य एक अच्छे कार्य क्षमता वाले तो थे ही, बुद्धिमत्ता वाले भी थे, पर इसके साथ साथ उसको तीन भाषा यानी कि संस्कृत, अरबी और फारसी जैसी भाषा का भी नॉलेज था। आगे जब अकबर राजा जब बादशाह बने तो रहीम जी उसके एक महामंत्री के पद पे रहे। अकबर राजा के पास नौ रत्न थे, यानी कि सबसे बेहतरीन व्यक्ति लोग, है ना, कोई लड़ने में तो कोई संगीत में तो कोई ज्ञान में उस्ताद थे, है ना, तो उसमें से एक थे हमारे रहीम जी, नौ रत्न में से एक। तो समझ सकते हैं कि जीवन के अंदर व्यवहारू, दानी पुरुष और बहुत बड़े विद्वान ऐसे रहीम जी के ये दोहे आज हम पढ़ने वाले हैं। प्रथम दोहे में परहित के बारे में बताया, दूसरे दोहे में सही संबंध के बारे में बताया है और उसका रीत के बारे में बताया है। सच्चा प्यार किसे कहते हैं वो बताया है। तीसरे दोहे में छोटी सी चीज का कितना बड़ा महत्व होता है इसके बारे में है। चौथे दोहे में है सही दिन बंधु के साथ की गई बात।
पांचवें दोहे में है कड़वे वचन बोलने वाले की स्थिति का वर्णन। छठे दोहे में है उत्तम व्यक्ति के साथ हमारी कैसी प्रवृत्ति होनी चाहिए। सातवें दोहे में बिगड़ी हुई बात को किस तरह से छोड़ देनी चाहिए। और आठवें दोहे में बताया गया धैर्य, धीरज, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं पेशेंस, है ना, उसका महत्व बताया गया है। तो इस तरह से यहाँ पर हम आठ दोहे पढ़ने वाले हैं जो कि सबसे बेहतरीन दोहे में से एक है। उसमें से पहला दोहा क्या है? तरुवर फल न खात है, सरवर पीह न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति सुच ही सुजान। तो क्या कहता है ये दोहा? देखो यहाँ पर ये शब्द से हम शुरुआत करते हैं। सुजान मतलब सज्जन पुरुष, अच्छा इंसान। तो अच्छा इंसान, सच्चा इंसान किसको कहा जाता है? ये यहाँ पर बताया गया है कि बहुत सारे इंसान ऐसे हैं जो अपने जीवन के अंदर अपनी अच्छी तंदुरुस्ती या ताकत के कारण से मशहूर है, तो कोई ज्ञान के द्वारा, कोई अपनी पढ़ाई के द्वारा, कोई अपनी धन संपत्ति के द्वारा। तो ये जो उसके पास धन संपत्ति, ज्ञान या बल आया, उसको हमेशा हमें बांटना चाहिए। अगर आपके पास ज्यादा हंसी या खुशी है तो इसलिए भगवान ने आपको ज्यादा दी है ताकि आप दूसरों को बांट सको, दे सको। यहाँ पर कहा है कि सज्जन पुरुष वो है जो अपनी ये जो संपत्ति है वो दूसरों के हित यानी कि भले के लिए, दूसरों के काज यानी कि काम के लिए जो इस्तेमाल करे, वो सच्चा सुजान यानी कि सज्जन इंसान है। अपने लिए जो कार्य करे वो दुर्जन है, है ना। शेर जो है अपना खुद का शिकार करता है, बच्चों के लिए नहीं, क्योंकि वो जानवर है। पर व्यक्ति इंसान वही है जो दूसरों के लिए कार्य करे। क्यों? क्योंकि देखो प्रकृति के हर एक चीज, तरुवर यानी कि पेड़ जो है वो इतना खूबसूरत से फल हमें देते हैं, टेस्टी एंड स्वादिष्ट, पर वो फल खुद नहीं खाता है, हम सबको देता है। उसी तरह से सरोवर यानी कि सरोवर, नदी, तालाब जो है वो खुद पानी नहीं पीती है, पर वो हमें पानी देते हैं। तो प्रकृति ऐसी है चीज जिसमें पेड़ हो या सरोवर हो, जब वो दूसरों के लिए अपना दान दे सकते हैं तो सज्जन इंसान भी ऐसे ही होने चाहिए कि जो अपनी संपत्ति, अपना धन दौलत, पैसा, ज्ञान, बुद्धि जब उसके पास ज्यादा आ जाए तो दूसरों के हित में या दूसरों के काम में आए, ऐसे में उसको खर्च करना चाहिए। वो सज्जन इंसान होता है, है ना। तो बहुत ही इजी इसका मतलब था। ना दूसरा बताया गया है, कही रही मन संपत्ति सगे, बनत बहुत बहु रीत, विपत्ति कसौटी जे कसे, तेई साचे मीत। मीत का मतलब वैसे तो प्रेमी ऐसा कहा जाता, पर यहाँ पर मीत का मतलब होता है मित्र, सच्चा दोस्त। पर कैसा? साचे मित, सच्चा मित्र वही है। देखो जीवन के अंदर यहाँ पर दूसरे दोहे में बताया सही संबंध और रीत और सच्चा प्यार किसको कहा जाता है, उसके ऊपर है।
तो कहने का भावार्थ यहाँ पर यह है कि जब आपके पास ज्यादा पैसा आ जाता है तो आपके पास बहुत सारे आपके मित्र आ जाएंगे, चलो भाई पार्टी करते हैं, तुम्हारा बर्थडे है, तुम्हारी एनिवर्सरी है, तुम फर्स्ट रैंक आ गए। तो ऐसे जो सुख देखे और मित्र बने, ऐसे सगे संबंधी बने, ऐसे बहुत सारे हैं। पर सच्चा मित्र वो होता है जो आपकी खराब समस्या यानी कि विपत्ति जब आए और ऐसे समय में आपके बाजू में आके खड़ा रह सके, वो सच्चा मित्र है। भले कसौटी थोड़े समय या थोड़े दिनों के लिए क्यों ना हो, परंतु विपत्ति के अंदर आपको अपना सच्चा मित्र पता चल जाएगा कि ये हर हमेश मेरे पास संपत्ति हो या ना हो, हमेशा मेरे पास खड़ा रहता है। ऐसा आपका सच्चा मित्र उस समय आपको पता लगा दिया जाता है। सच्चा स्वजन हमें तब पता चलता है कि जो हमेशा आपको सुख में और दुख में दोनों जगह मदद करता है। ये था हमारा दूसरा दोहा। नाउ तीसरा दोहा क्या कहता है? रहीम न देख न बड़े न को, लघु न दीजिए डारी, जहां काम आए सुई, कहा करे तलवारी। है ना, तलवार जो है, छुरी है, चाकू है, वो आपके शरीर पे घाव दे सकते हैं, पर वो जो घाव है ना, उसको सीने का काम जो डॉक्टर के पास सुई होती है वही करता है। सुई का साइज देखो बहुत छोटी है और तलवार की साइज बहुत बड़ी है, ये घाव दे सकती है पर घाव को सही छोटी सी सुई करती है, है ना। इस तरह से जब आप बड़े लोगों को देखो, कोई ज्ञानी इंसान को देखो, पैसे वाले को देखो, तो उसको देखकर आप छोटे लोग या उम्र में छोटे हो या पैसे में या बुद्धि में छोटे हो, तो उसको आपको डारी मतलब दूर नहीं कर देना चाहिए। बहुत सारे घरों के अंदर जब वो बाहर की साइड में बेल बजाते हैं और डिंग डोंग आवाज आती है, हम जाते हैं कौन है, तो कि ये तो कचरे वाली है। भाई कचरे वाली वो नहीं है, वो तो कचरा लेने आने वाली है। कचरे वाले हमें तो उसको मान सम्मान देना चाहिए, क्योंकि वो अगर है तो हमारे घर के अंदर स्वच्छता रहती है। भले वो अपने कर्म से, काम से लघु यानी कि छोटे हैं, पर हमारे लिए वो बड़े ही है। आप छोटे हो उम्र से तो आपको बोलना चाहिए आंटी है, है ना। उसी तरह से वॉचमैन को अंकल कहना चाहिए, और हाँ खासकर उसको नाम दे के पुकारना चाहिए। एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूँ कि एक बार ऐसा हुआ, एक असेंबली यानी कि एक सभा चल रही थी स्कूल के अंदर, और वहां पर प्रिंसिपल सर ने सभी बच्चों को पूछा कि बच्चों बताओ कि हमारे ये जो मैथ्स के सर है उसका नाम क्या है, तो कि राकेश सर है, सबने बताया। अच्छा जो साइंस की जो मैम है उसका नाम क्या है, तो कि मनीषा मैम है, ये बताया। अच्छा हमारे सुपरवाइजर जो है वो, तो उसका नाम तो राजेंद्र सिंह सर है, तो उसके पीछे सिंह भी लगाया, सर भी लगाया। बहुत बढ़िया बच्चों। अच्छा ये बताओ कि जो सामने तीनों मटके पड़े रहते हैं उसमें ठंडा ठंडा पानी होता है, उसको भरने वाले कौन है पता है? तो सभी बच्चों ने अलग अलग जवाब दिया। किसी ने बोला हाँ आंटी, किसी ने बोला चाची, किसी ने बोला मौसी, किसी ने बोला काम वाली बाय, किसी ने बोला कचरे वाली बाय। उस वक्त बहुत शांत स्वभाव वाले प्रिंसिपल सर ने बताया कि बात सही है बच्चों, देखो, आपने सर का नाम, टीचर का नाम, सुपरवाइजर का, सर का नाम, सबका नाम बताया, तो फिर उसका नाम पता है आपको क्या है? उसका नाम है ललिता बहन। तो आज से आपको बोलना चाहिए कि ललिता बहन, ललिता मौसी, ललिता चाची। सबको अपने नाम के ऊपर बहुत प्राउड होता है, और अगर आप नाम लेते हो उसको भी अच्छा लगेगा, है ना। तो जीवन के अंदर अगर कर्म से छोटे हो उसको दूर नहीं करना चाहिए, उसको भी उतना ही मान सम्मान देना चाहिए। जैसे एक छोटा सा चूहा शेर को काम में आ गया था और उसकी झाल काट के उसको बचाया था। एक छोटी सी चींटी अगर हाथी के कान में घुस जाए तो हाथी नृत्य या डांस करने लगता है। तो कभी छोटे को छोटा नहीं समझना चाहिए। जहां पर छोटे काम आते हैं कभी-कभी तो वहां पर बड़े भी काम आते नहीं है। तो यहाँ पर रहीम जी कहते हैं कि बड़े एंड छोटे दोनों को सही आपको महत्व देना चाहिए ना। उसके बाद है फोर्थ वाला, दिन सबको न लखत है, दिन ही लखे ना कोई, जो रहीम दिन ही लखे, दिन बंधु सम होए। स्वामी विवेकानंद जी ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से हमें बताया था। पता है वो क्या था? वो ये था कि जीवन के अंदर दिन बंधु कौन है, यानी कि जो गरीब होता है उसको हम दीन बंधु कहते हैं। और इसलिए स्वामी विवेकानंद जी ने कहा दरिद्र नारायण, गरीबों के अंदर भगवान का वास होता है, गरीब के अंदर भगवान का वास होता है। आप देखिएगा आपको सुख कहाँ से मिलता है? क्या अच्छे कपड़े पहनने से सुख मिलता है? नहीं। अच्छा खाना खाने से? नहीं, क्योंकि खाना का जो टेस्ट है ना वो तो जीभ पे है, जबकि हम पाव भाजी में ढूंढते हैं, हम पानी पूरी में ढूंढते हैं। तो फिर क्या अच्छा सुख अच्छे बंगले में या नौकर चाकर के साथ रहने में है? नहीं। सुख पता है क्या है? जब आप बुजुर्ग लोगों को मदद करोगे कि चलो चाचा जी मैं आपको यहाँ पर रख देता हूँ, ये आपको काम कर देता हूँ, छोटा बच्चा उसको चलाने में आप मदद करो, कोई अंधा व्यक्ति है, अपाहिज है, लूला लंगड़ा है, उसको रोड क्रॉस करवा दो, है ना। तो बूढ़े है, बच्चे है, अपाहिज है, और ऐसे ही गरीब लोगों को अगर आप थोड़ा रोटी या कपड़ा या दूसरी तरह से मदद करोगे एंड जो आपको खुशी मिलेगी ना, वो सच्चा सुख है। तो जीवन के अंदर इसलिए दिन बंधु के अंदर भगवान का बसेरा इसमें है, ना मंदिर में है, ना मस्जिद में है, ना कागज में है, ना पीपल के पेड़ में है। भगवान अगर बसा है तो इन्हीं सबों के बीच के अंदर है। और ऐसे लोगों की सेवा करके जो आपको सुख प्राप्त मिलेगा वही सबसे बड़ा सुख होता है। इसलिए रहीम जी कहते हैं दिन ही लखे, उसको गरीब कहने से कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। जब आप उसके लिए अच्छा कर्म करोगे तो ही जीवन के अंदर आपको भगवान प्राप्ति होगी। उसके बाद है पांचवा नंबर, खीरा को मुंह काट के मलियत नॉन लगाय, रहीमन करुए मुखन की चाहिए सही सजाय। देखो यहां पर बताया गया है खीरा, खीरा का मतलब होता है ककड़ी, है ना, कुकुम्बर जिसको हम कहते हैं, दैट इज खीरा। अब ये जो खीरा है वो कभी-कभी कोई कड़वा भी होता है, एंड कड़वा होता है तो क्या करती है मम्मी पता है, उसका आगे के साइड का जो मुंह है उसको कट करके वहां पर नोन यानी कि वहां पर नमक लगा देती है, और नमक लगा देने से जो खीरा है वो भी कड़वे से काटी के उसका जो कड़वा होता है, कड़वापन वो दूर हो जाता है एंड वो अच्छा हो जाता है। इसी तरह से कोई कड़वा इंसान बोलने वाला व्यक्ति है उससे लोग इंसान दूर भागते हैं। इंसान जो मीठा बोलता है, प्यारा बोलता है, अच्छा लगता है, वो सबको सहाय, वो सबको अच्छा लगता है। तो जीवन के अंदर जब खीरा का मुंह काट के वहां पर मोम लगा दिया जाता है, नमक लगा दिया जाता है, उसी तरह से आपको ये समझना चाहिए कि ऐसा कड़वा किसी को खीरा पसंद नहीं है, सबको मीठा पसंद है। तो हमेशा किसी का एटलीस्ट खराब मत बोलो, अच्छा बोलो। और कहते हैं ना, अगर अच्छा भी ना बोल सको तो कड़वा तो बोलना ही नहीं है, चुप रहो। तो ये जीवन के अंदर हमेशा सीखना चाहिए। नंबर छह, जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग। भुजंग का मतलब होता है सांप, स्नेक, है ना, सर्प। चंदन जो होता है वो चंदन की क्या क्वालिटी है? चंदन का पेड़ जो होता है उसके पास से जब हवा निकलती है तो मस्त अच्छी सी स्मेल देता है। वो अगर घिस के अगर हम अपने माथे पे या हाथ पे लगाएंगे तो ठंडक देता है, तो उसमें अच्छी स्मेल है। उसमें लकड़ियों को जलाएंगे तो अच्छी तरह से आग देने की यानी कि एनर्जी भी है, उसमें ठंडक भी है, तो अच्छी क्वालिटी चंदन में है, है ना। पर इस चंदन के पेड़ के ऊपर कौन रहता है? भुजंग यानी सांप रहता है। यानी चंदन एंड सांप वो दोनों मित्र हुए। तो क्या चंदन जो है वो सांप के अंदर काटने का या जहर उगलने का सीखता है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये अच्छे खानदानी गुण है उसके अंदर। और इसी तरह से जो माता पिता ने अपने बच्चों को अच्छे गुण या अच्छे संस्कार दिए हैं, उसके अंदर अच्छी प्रकृति है। प्रकृति मतलब अच्छा स्वभाव का है, है ना। उसकी सोच अच्छी होगी, उसके पास शब्द अच्छे होंगे, उसके पास लागनी अच्छी होगी। और ऐसे उत्तम प्रकृति वाला व्यक्ति जो होता है, अगर उसके आसपास खराब व्यक्ति जो गाली गलौज बोलता है, दारू, शराब, सिगरेट एंड गंदी आदतें हैं, उसके संगत में भी रहेगा ना, तो ये कभी बिगड़ेगा नहीं चंदन की तरह, वो अच्छा ही बना रहेगा। काफी सारे टाइम पे हमेशा बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर मैं हर रोज होमवर्क करता हूँ, आज ही नहीं है किया तो।
तो मैं उसको यही एग्जाम्पल देता हूँ कि देखो चंदन कभी ऐसा बोलता है कि मैं तो हमेशा ठंडा ही करता हूँ, आज अगर जहरीला बन गया तो? नहीं भाई, हम जैसे हैं ऐसे ही बने रहेंगे, है ना। अगर मैं उसको बोलूँ कि भाई चलो ठीक है, तुम हर रोज अच्छे कपड़े पहनते हो, शर्ट पहन, कल तुम फ्रॉक पहन लो तो बोला ऐसा थोड़ा चलता है। तो बस ऐसा ही कि हमें अच्छा कर्म करना है, अच्छा खाना खाना है, अच्छी सोच रखनी है और अच्छा अपना प्रकृति बनाए रखनी है। अब इस प्रकृति से तो हमें विपरीत नहीं जाना है, तो इसी तरह से हमें अच्छा कर्म करना चाहिए ना। उसके बाद है सातवें नंबर, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करे किन कोई, रहीमन बिगर दूध को मथे ना माखन होए। एक बार जब आपके अंदर खराब बात आ जाती है तो कभी अच्छा ही नहीं बन सकती है। एक छोटा सा एग्जाम्पल से शुरुआत करूंगा कि एक गांव के अंदर एक चोर रहता था, ठीक है। उसने अपने जीवन के अंदर बहुत चोरियां की और आखिरकार चोरी करते करते थक गया और उसने फाइनल किया कि बहुत हो गई चोरी, अब मुझे सुधर जाना है, अब मुझे कोई भी खराब कार्य नहीं करना है। एंड फिर वो सुधर गया, हमेशा भजन कीर्तन करता था, लोगों को अच्छे उपदेश देता था, सब अच्छा अच्छा कर्म करता था। ऐसे करते करते दस साल निकल गए। अब एक बार आफ्टर टेन इयर्स ऐसा हुआ, उस गांव के अंदर एक बहुत बड़ी चोरी हुई। तो पता है सबसे पहले पुलिस किसके घर पे गई? वो पुराने चोर के घर पे, जो दस साल पहले चोरी करता था। बोला तुम किधर थे? बोला मैं तो घर में था, भजन कीर्तन कर रहा था। बोला तो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सो कहने का मतलब है कि जब आपकी छाप बुराई में आ जाती है ना, फिर आप कितने भी कोशिश करो, लोग आपको उसी दृष्टि से देखते हैं। रहीम जी कहते हैं कि एक बार दूध बिगड़ जाता है, कितने भी कोशिश करो वो दूध अच्छा नहीं हो सकता है। उसमें से कितना भी मथो, उसको कितना भी ब्लेंडिंग करो, उसमें से माखन नहीं निकल सकता है। उसी तरह से एक बात बिगड़ जाती है, बार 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 कोशिश करने से उसके अंदर खराब चीज ही इंसान ढूंढता है। एक बार कांच टूट जाता है, उसमें क्रैक रह जाती है, भले जॉइंट हो जाए, है ना। तो इस तरह से जीवन के अंदर कहते हैं ना कि धागा टूट जाए पर बीच में हमेशा गांठ रह जाती है। इस तरह से भरोसा टूट जाए, उसके अंदर अविश्वास पड़ा रहता है। उसी तरह से दूध अगर खराब हो जाए तो कभी भी माखन नहीं बन सकता है। आठवें नंबर पे है, रहीमन विपदा हूं भली जो थोड़े दिन होए, हित अहित या जगत में जानी पर सब कोई। विपदा भले मुश्किल ही थोड़े समय के लिए आती हो, पर फिर भी हमें थोड़े दिनों के अंदर पता लग जाता है कि कौन हमारा हित भला सोचता है और कौन हमारा अहित बुरा सोचता है। इस दुनिया में अच्छे और बुरे की पहचान जब हमारे ऊपर मुश्किल ही आ पड़ती है, दुख आ पड़ता है, तब हमें पता चलता है कि ये हमारा सच्चा दोस्त है और ये हमारा सच्चा दुश्मन है। आगे है, रहीमन वे नर मर चुका।
जो कहूं मांगन जाई, ये बहुत ही समझने जैसा है कि देखो बहुत सारे लोग भिखारी को हेट करते हैं, नफरत करते हैं कि ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है, हमेशा मांगता ही रहता है। पर यार क्या करे, उसको जरूरत है तो मांगने आया है। तो रहीम जी कहते हैं कि वो इंसान मर चुका है जो मांगने के लिए गया है, क्योंकि भगवान ने आपको अच्छा सा हाथ, पांव, मुंह, नाक, बुद्धि सब कुछ दिया है, तो फिर मांगने क्यों जाने का। परंतु उसके बाद दूसरी लाइन देखो, उससे पहले वो मर चुके हैं जिन मुख निसरत नाही, पर उससे पहले तो वो मर चुका है कि नहीं मैं नहीं दूंगा, मैं तुम्हें मदद नहीं करूंगा। जो मदद करने वाले को मना कर देता है वो उससे पहले मर चुका है। क्योंकि आप समझो, मांगने तब शायद तक कोई इंसान आएगा जब उसकी बहुत खराब परिस्थिति होगी। अगर आप किसी को दे नहीं सकते हो तो उसके ऊपर एटलीस्ट हंसना नहीं चाहिए। मांगने आता है तो उसको बोलो कि अभी तो नहीं है, पर अगर हाँ, अगर आपके पास दस है तो एटलीस्ट एक रुपया या दो रुपये की सहायता आपको जरूर करनी चाहिए, क्योंकि ये भी एक प्रकार की कसौटी है। तो ये थे हमारे अलग अलग प्रकार के दो है। अब इसके अंदर से शॉर्ट आंसर्स है जो आंसर समझते हैं कि रहीम जी के अनुसार संपत्ति का महत्व क्या है। तो रहीम जी के अनुसार संपत्ति का महत्व है दूसरों का भला होता है, इसलिए हमें अपनी संपत्ति का इस्तेमाल करना चाहिए। छोटे का तिरस्कार क्यों नहीं करना चाहिए? जो छोटे का तिरस्कार नहीं करना चाहिए क्योंकि वो जो काम करते हैं वो शायद तक बड़े कभी नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सुई का काम कौन नहीं कर सकता है? तो सुई का काम तलवार नहीं कर सकती है। उत्तम प्रकृति मतलब स्वभाव का क्या लक्षण है? तो उत्तम प्रकृति का ये लक्षण है कि बुराई के बीच में रहकर भी वो हमेशा अच्छाई नहीं छोड़ती है। चंदन का एग्जाम्पल यहाँ पर पूछा गया है। बिगड़े दूध से क्या नहीं निकलता है? तो बिगड़े हुए दूध से कभी दही और दही में से कभी मक्खन नहीं निकल सकता है। मांगने के बारे में रहीम जी क्या कहते हैं? तो रहीम जी कहते हैं कि मांगने वाला का मृत्यु हो चुका है या मृत इंसान के समान है। रहीम जी किसको मरा हुआ मानते हैं? तो रहीम जी कहता है जो मांगने वाला है वो और जो देने से इनकार करता है वो दोनों मरे हुए हैं। क्योंकि मांगने वाला तो तब मांगने जाता है जिसको अपने ऊपर भी भरोसा नहीं है, तो उससे पहले तो वो मर चुका है जो मदद भी नहीं करता है। ठीक है, थोड़े दिन की विपत्ति भली क्यों है? थोड़े दिन की विपत्ति इसलिए भली है क्योंकि उसमें हमारा हित यानी कि भला मानने वाले या भला समझने वाले, अहित हमारा खराब समझने वाले, दोनों के हमें पहचान करा देता है। इसलिए भले विपत्ति मुश्किलें भले थोड़े समय के लिए आए, पर हमें इन दोनों की पहचान करा के जाती है। आगे है, हितकारी और अहितकारी की पहचान कब होती है? तो ये आंसर को उल्टा करके पूछा है कि जब विपत्ति आती है तो हमारा भला एंड हमारा बुरा की पहचान हम कर सकते हैं। नाउ टू लाइन आंसर है, विपत्ति रूपी कसौटी कैसी है?
कसौटी असली और नकली की पहचान करा देती है। इस प्रकार विपत्ति के समय सच्चे और झूठे मित्र का हमें पता भी चल जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, सुई और तलवार का उदाहरण देकर कवि क्या कहना चाहता है? सुई और तलवार का उदाहरण देकर कवि कहना चाहता है कि छोटी और बड़ी सभी प्रकार की चीजों का अपना अपना महत्व होता है। किसी चीज की छोटी या तुच्छ समझकर हमें उसको कभी भी फेंक नहीं देना चाहिए। कभी कभी हमें कहते हैं ना कि एक फेंका हुआ सांप या मरा हुआ सांप भी कभी कभी बहुत ही फायदे में हो सकता है। दीनबंधु के समान किसे बताया गया है? तो दीनबंधु के समान भगवान का नाम बताया गया है। जो व्यक्ति गरीबों अनाथों की मदद करता है उससे दीनबंधु के समान बताया गया है, यानी वो सही में ईश्वर के समान है। नेक्स्ट है, पांच छह वाक्य में उत्तर लिखो, उसके लिए है वृक्ष और सरोवर के उदाहरण से रहीम जी हमें क्या समझाना चाहते हैं? तो वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाता है, सरोवर अपना स्वयं पानी नहीं पीता है। रहीम जी कहते हैं कि हमें भी इससे प्रेरणा, इंस्पिरेशन लेनी चाहिए कि हमें भी अपनी जो जमा की गई हुई धन संपत्ति है या बुद्धि है या बल है या नामना यानी कि फेम है, उसका सही जगह पर इस्तेमाल करना चाहिए। हमें केवल अपने सुख के लिए नहीं परंतु दूसरों के भले के लिए भी इस्तेमाल करना चाहिए। हमें इसके द्वारा दूसरों की भलाई के बारे में बताया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विपदा जे बारे में कवि रहीम जी क्या कहते हैं? तो रहीम जी कहते हैं कि भले विपदा यानी कि मुश्किल भले थोड़े समय के लिए आती है, वो बुरी नहीं है। विपत्ति के समय हमें ये मालूम हो जाता है कि कौन हमारा हितकारी है और कौन हमारा अहितकारी है। हमें थोड़े समय की विपदा में थोड़ा कष्ट भले हो, परंतु उससे हमारे सच्चे हितेशी का ज्ञान देती है और अल्प समय मतलब थोड़े समय के अंदर विपदा हमारी आंखें खोल देती है कि ये लोग अच्छे हैं और कौन इंसान बुरे हैं। देखो इस तरह से हमें पता चल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, रहीम जी कड़वे मुख वाले मनुष्य की प्रकृति को कैसे समझाते हैं? ये है खीरा। तो ककड़ी के फल में कड़वापन होता है। कुछ लोगों की जुबान बहुत कड़वी होती है, वे केवल कड़वे बोल ही बोलते रहते हैं। वे यह नहीं सोचते कि उसकी कड़वी वाणी सुनने वालों को कितनी चोट पहुंचाएगी। ऐसे लोगों का मुंह ककड़ी के मुंह के समान होता है और कटु वाणी बोलकर दूसरे के दिल को चोट पहुंचाने का अपराध है। इसलिए ककड़ी का मुंह काटकर उसका नमक लगाने की सजा ककड़ी को दी जाती है। वैसे ही ऐसे लोगों को जुबान, कड़वी जुबान वाले को ऐसे नमक लगा देना चाहिए ताकि वो लोग भी मीठा बोलने लगे।
आगे है, लाख प्रयत्न करने पर भी बिगड़ी हुई बात नहीं बन सकती है, ऐसा रहीम जी किस उदाहरण के द्वारा में समझाते हैं। तो किसी कारण की बात बिगड़ जाए तो उसे सुधारना बहुत बड़ा मुश्किल ही है। इसे समझने के लिए रहीम जी ने फटे हुए दूध का उदाहरण दिया है। जैसे फटा हुआ दूध जमाए गए दही के मक्खन बनाने की शक्ति होती है, परंतु जो फटा हुआ दूध होता है उसमें से मक्खन नहीं बन सकता है, जबकि जमाया हुआ दूध होता है उसमें से मक्खन बनने की शक्ति होती है और मक्खन से घी भी बन जाता है। फिर वो कितना भी अगर अगर फटा हुआ दूध है वो कितना भी मथा जाए तो फिर वो उसमें से मक्खन नहीं निकलता है, उसमें से घी नहीं बन सकता है। इस तरह से रहीम जी कहते हैं कि एक बार बात बिगड़ जाती है, फट जाती है, तो ये फटे हुए दूध जैसी बन जाती है। उसको कितना भी सुधारने की कोशिश करे पर फिर भी वो सुधर सकता नहीं है। ठीक है, आगे है लाख प्रयत्न वाले बात यहाँ पर किस तरह से बताई वो। नाउ पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं। तरुवर का मतलब होता है वृक्ष, मीत का मतलब होता है मित्र, दीनबंधु भगवान, हित मतलब भलाई, कसौटी परीक्षा, लघु छोटा, प्रकृति स्वभाव, खीरा ककड़ी। ऑपोजिट है सज्जन दुर्जन, विपत्ति सुख, संभव असंभव, मित्र शत्रु, परोपकार अपरोपकार, अंगार ओला। और तत्सम शब्द है ऐसे शब्द जो संस्कृत में से लिए गए हैं और इसको हमने हिंदी में कन्वर्ट किया है, लाइक पान पानी, डारी छोड़ना, बिगड़ी बिगड़ी, करुए कड़वे, सुजान सज्जन, लखत देखते, निकसत निकलते हैं और किन मतलब चाहे। इसके बाद इसके अंदर से भाववाचक संज्ञा ढूंढनी चाहिए। भाववाचक संज्ञा ढूंढने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा कार्य करना होता है। ऐसे शब्द जो हम फील कर सके, है ना, हम उसको टच नहीं कर सकते हैं, हम उसको छू नहीं सकते हैं, हम उसके कलर नहीं पहचान सकते हैं, है ना, हम उसको मतलब देख नहीं पाते हैं, बस उसको समझ सकते हैं। ऐसे जो वर्ड होते हैं लाइक परोपकार, महत्व, अपराध, वृत्ति, अपेक्षा, आपत्ति, ये सब भाववाचक संज्ञा है। और शब्द समूह है दूसरे पर की गई भलाई यानी परोपकार, अपने परिवार के रिश्तेदार को कहेंगे सगे, गरीब के बंधु उसको कहेंगे दीन बंधु, जैसे किसी की भी सहायता नहीं है वो है असहाय। अब संधि विच्छेद किया गया है, सत प्लस जन, अच्छे इंसान को कहेंगे सज्जन, सरह प्लस वर सरोवर, महा प्लस ईश महेश, पर प्लस उपकार परोपकार, उप प्लस इच्छा उपेक्षा। ठीक है, तो इस तरह से आज का ये पोएम है। I wish आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अब कुछ भी नहीं समझ में आता है तो आप मुझे पूछ सकते हो, पर ये बात हमेशा याद रखो कि बड़ों से बात करने का ढंग आपकी तमीज बताता है और छोटों से बात करने का ढंग आपकी परवरिश बताता है। तो I wish आपको ये चीज समझ में आई।